हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप ये जो desktop पे देख पा रहे हैं गूगल का सर्च बार है, इसको आप कैसे आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं और आपके desktop को थोड़ा मॉडर्न लुक दे सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्च टूल बार को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है Rainmeter. आपको गूगल सर्च करने से मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी ब्राउज़र को खोलेंगे, वहाँ पे सर्च करेंगे Rainmeter. सर्च करने के बाद देखिए Rainmeter डॉट नेट आ गया, इसमें आप जाएंगे। जाने के बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड ऑप्शन मिलेगा, इसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Rainmeter डाउनलोड पे बैठ गया है। डाउनलोड होते ही आप इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख पा रहे ये सेटअप है, ये सेटअप खुल चुका है। यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड इंस्टॉलेशन मिलेगा और एक पोर्टेबल मिलेगा। आप स्टैंडर्ड इंस्टॉलेशन सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे डेस्टिनेशन फोल्डर कहाँ पे आपका ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे हैं लॉन्च Rainmeter ऑन स्टार्टअप, मतलब जब आपका कंप्यूटर स्टार्ट होगा Rainmeter उसके साथ ही स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे आप इंस्टॉल ऑप्शन देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये परमिशन मांगेगा, परमिशन में आप येस करेंगे। देखिए इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होते ही देख पा रहे हैं यहाँ पे रन Rainmeter में टिक किया हुआ है। मैं फिनिश करूँगा तो Rainmeter अपने आप खुल जाएगा। आप जब पहली बार ये सॉफ्टवेयर को रन करेंगे तो ऐसा कुछ आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसा वेलकम होगा और यहाँ पे डिस्क रहेगा और ड्राइव्स भी रहेगा। उसको कैसे रिमूव करते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। आप इसमें राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे अनलोड स्क्रीन है, इसमें आपको क्लिक करना है तो ये गायब हो जाएगा। और जो भी एक्स्ट्राज पड़ा हुआ है सबको आपको ये अनलोड स्क्रीन करना है। desktop में सारे जो widgets हैं उसको रिमूव करने के बाद आपको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल सर्च टूल बार को। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, ये वाला लिंक है, इसको मैं कॉपी करता हूँ और इसको कोई भी ब्राउज़र से आप खोलेंगे। ये Rainmeter और Rainmeter का जो ये गूगल सर्च स्क्रीन है वो टोटली फ्री है, आपको कोई पैसा नहीं लगेगा। ये वेबसाइट खोलने के बाद आप यहाँ पे डाउनलोड फाइल ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये वेरीफाई का ऑप्शन दिखाएगा। ये ऑटोमेटिक होगा, अगर ऑटोमेटिक नहीं होगा तो आप कैप्चा से इसको वेरीफाइड कर सकते हैं। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड फाइल है, इसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख पा रहे हैं ये रार फाइल में ये डाउनलोड हो जाएगा। इसको आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद मैं इस स्क्रीन को यहाँ पे जो अंदर फाइल है, फाइल को desktop में ला रहा हूँ।
इसको आप राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करते ही देख पा रहे हैं यहाँ पे दो नंबर ऑप्शन पे लिखा हुआ है install Rainmeter स्किन, इसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए ये इसका नाम है Cybersearch, इसको टिक करा हुआ है और यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन है, इस पर इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करते ही देखिए ये इंस्टॉल हो गया। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये शो हिडन आइकॉन का ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Rainmeter दिखाई देगा। यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख पा रहे स्क्रीन, स्क्रीन में जाएंगे और यहाँ पे आपको Cybersearch ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, Google search bar, YouTube search bar और रेडिट सर्च बार। आपको जिसको भी ऑन करना है आप उसके, आप उसमें जाएंगे और यहाँ पे देखिए search dot I N I है, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख पा रहे हैं ये आप गूगल लोगों को क्लिक करके ड्रैग कर सकते हैं। आप अगर चाहते हैं कि यूट्यूब का टूल बार भी यहाँ पे हो तो आप सेम जाएंगे स्क्रीन Cybersearch और यहाँ पे यूट्यूब देख पा रहे हैं सर्च डॉट I N I, इसमें क्लिक करेंगे तो देख पा रहे हैं यहाँ पे यूट्यूब का भी सर्च बार आ चुका है। तो ऐसे करके आप इसको ला सकते हैं। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट यहाँ पे आपको टाइप करना है। कुछ भी आप सर्च करना चाहते हैं तो ऐसे टाइप कीजिए और एंटर पे प्रेस कीजिए तो आपका ब्राउज़र खुल जाएगा और ये ऑटोमेटिक सर्च भी हो जाएगा। इसको अगर आप रिमूव करना चाहते हैं तो इसमें आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख पा रहे हैं अनलोड स्क्रीन है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो देखिए ये चला जाएगा। फिर से, फिर से मैं इसको लाता हूँ, देखिए आ गया। तो दोस्तों ऐसे करके आप Google search bar को desktop में ला सकते हैं। वीडियो देख के अच्छा लगा हो तो वीडियो में लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।